दोस्तो डीप नोलेच चैनलंग में स्वागत है और मैं चित्राजन आपको जेट पॉंप का एर प्रोब्लेम की बारे में बताऊंगा जैसे कि यह जो डाइग्राम आप देख रहे हो यह जेट पॉंप का ही है जैसे कि दोस्तो यह रहा जेट का मोटर है अंदर उपर और यह यह रहा प्रिमिन यूनिट और यह रहा प्रेशर कंट्रल वाल्ब और यह प्रेशर नट यह डिस्चार्ज पाइफ और यह जो जो दो पाइफ आप देख रहे हो इसमें एक है प्रेशर पाइफ और एक सक्सन पाइफ यह वाटर का ग्राउंड लेबल है यह और यह पानी का जैसे कि ये दो मीटर तक अंदर रहना है दोस्तों ये जो जेट आप देख रहे हो जेट एसेमली यानि आप फूट वाल खेलते हो इसको ये जो जेट एसेमली आप दो मीटर तक अंदर रहना है पानी से उपर से नीचे तक दो मीटर अंदर डूबना है और जेट का बड़ा पीचर यह है दोस्तो यह जेट की बात करें तो यहां पे देख लिए जगा दोस्तो यह जेट में एक वासर हाता है रबर का वासर और एक स्प्रिंग लगा रहता है इसकी बज़े से पानी यहां से नहीं खीच रखता है आप जब पानी यहां पे डालोगे तब यह पानी आपका मोटर सही से काम करेगा तो दोस्तो यह फंडा है इसमें तो आप यहां पे मोटर को कोई प्रोब्लेम हो तो आप निकाल भी सकते हो इसलिए आप यहां दो यूनियन फिट कर देना जैसे कि हमारा घर में मैंने दो यूनियन यहां पे फिट कर दिया हो कोई भी प्रोब् इस वासर की बज़ा से पानी नीचे ये पानी जाने की बज़े से ये एडन हो जाएगा और आप यहाँ पानी डालोग भी तो ये साउंड करेगा बूम जैसा और मोटर चलता ही रहेगा पर पानी नहीं डिस्चाज होगा इस प्रोब्लम को सोलुशन आप ये वासर ही चेंज कर दो और ये जो स्प्रिंग है ये चेंज कर दो यहाँ पर जो लगा रहता है स्प्रिंग और वासर तो दोस्तों चलिए हमारे कुवा पास ये में डिटेल से दिखा दूँगा और उपर जो आप प्रेशर भाल देख रहे हो ये कैसे आप कांट्रल करोगे ये सब बताओंगा तो चलिए दोस्तों तो ये रहा दोस्तों हमारा कुवा में जो जेट एर पॉम्प लगा है सिजिक क्रॉंक्टोन ग्रिप्स का और आपको जो दिखा रहा था में दो यूनियन की बाद तो ये रहा दो यूनियन आप ऐसे यूनियन क्रिट कर सकते हो और जो एर कब बता रहा था ये रहा एर को ये रहा प्रेमिन यूनिट या प्रेशर कंट्रोल भाल ये प्रेशर लगा देना क्योंकि यह नॉट तूट जाने की चांसे से इसलिए आपको स्टील एलंकी लगा देना यहां पर शिक्स नमबर का सिक्स नमबर का स्टील एलंकी आप लगा सकते हो कोई भी बाइक का एलंकी आप यहां से यूज कर सकते हो दोस्तों है और जब भी कोई लीकेस हो जैसे कि जो जेट आपको यहां पानी मरे अभी डुबा हुआ है अभी दिखेने देगा जट का वॉसल्प खतन वने से यहां पानी नहीं रहेगा, कम हो जाएगा, जैसे कि यहाँ पर एर घुश जाएगा, तब यह आपका मोटर घुमेगा, पर पानी डिस्चाज नहीं करेगा, डिस्चाज पाइप से, तो दोस्तों, इस कंडिशन में आप क्या करोगे, यह जो यूनियन को निकालना, यह जो दो यूनियन द लूज करते हैं, ठीक से, और यह थोड़ा लूज कर देना, और यह भी थोड़ा लूज कर देना, और मोटर चालू कर देना, उसके बाद यह थोड़ा टाइट कर देना, चालू होने के बाद, इसमें पानी आपको डालना है, बिना इसको निकाले, कैसे आप मोटर चालू कर सकते हो इसका एक वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाला हूं जैसे कि उसका लिंक भी डेस्क्रिप्शन पर इसी वीडियो की डेस्क्रिप्शन पर दे दूँगा उसमें लिखाए जेट पॉंप स्माल सोलूशन वो वीडियो आप देख लिजेगा तो थेंक्यू दोस्तो इसी तरह डीफ नॉलिज की बारे में जानकर चाहिए तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिया थेंक्यू सब्सक्राइब माई चानल डीफ नॉलिज लाइक करें थेंक्यू दोस् झालो है झालो है।